तो jio Airfiber की तरफ से दो ऑफ़र आया है दिवाली ऑफ़र। जी हाँ, अब मैं बोलना चाहता हूँ ये ऑफ़र आया ही क्यों, क्योंकि इसमें किसी को भी बेनिफिट नहीं हो रहा है। जहाँ तक कि अब हमें लगता है jio Airfiber थोड़ा महंगा भी हो गया है। क्यों? जहाँ पहले आप jio Airfiber इक्कीस सौ इक्कीस में दे के लगवा सकते थे, वहीं पर आप साफ साफ इसके बैनर में देख सकते हैं आपको आप बाईस सौ बाईस रुपया पे करना पड़ेगा, यानी कि साफ साफ एक सौ एक रुपया जो है यहाँ पर महंगा हो गया है। अब ये ऑफ़र है या महंगा है मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो jio Airfiber यही लॉन्च किया, दो ऑफ़र लॉन्च किया है, उसके बारे में समझ लेते हैं। ठीक है, ऑफ़र कोई भी बेनिफिट नहीं है, लेकिन समझाने का काम है, मैंने आप सभी को समझा रहा हूँ इस वीडियो में। दो ऑफ़र लॉन्च किया है, एक तो उस यूजर्स के लिए जो कि पहले से ही jio Airfiber लगवा चुके हैं, और एक उन यूज़र के लिए जो jio Airfiber नया लेना चाहते हैं उन यूज़र के लिए। तो यहाँ पर न्यू यूजर्स के बारे में बात कर लेते हैं पहले, ठीक है। तो हर एक ऑफ़र के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में, तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। तो चलिए बात करते हैं इसी jio Airfiber के नए ऑफ़र के बारे में। तो अभी आप सब देख सकते हैं कि अब जो है jio का जो दिवाली ऑफ़र है वो लागू हो गया है। अब मैं इस पर यही बोलना चाहता हूँ, ये ऑफ़र क्यों ही आया। आप सबसे अच्छा काम कर सकते थे, आप प्लान में थोड़ा पैसा कम कर सकते थे, या फिर आपका जो एक साल का प्लान आता है उसमें कुछ छूट दे देते, कुछ ऑफ़र दे देते, तो हो सकता था आपका jio Airfiber अच्छा से और भी ज़्यादा सेल होता, बिकता। बट यहाँ पर आप तो उल्टा जो है आप दाम बढ़ा दिए jio Airfiber का, जो भी तीन महीना का प्लान आता था आप एक सौ रुपया ज़्यादा बढ़ा दिए, सिर्फ आप उसमें हंड्रेड जी बी एक्स्ट्रा दे रहे हैं जो कि किसी का काम का, अब जिसको ज़रूरत ही नहीं है वो हंड्रेड जी बी का आप उससे क्यों दे रहे हैं, एक सौ रुपया फालतू में आप ले रहे हैं उससे। यानी कि मैंने भी jio Airfiber लगवाया हूँ, एक मंथ हुआ, मेरे पास अभी भी सात सौ जी बी डेटा है, और ये मुझे नहीं लगता कि अब ख़त्म होगा, क्योंकि अब लास्ट के ही पाँच से छः दिन बचा हुआ है, जो कि मेरे पास अभी छः सौ जी बी डेटा है। अब वो हंड्रेड जी बी फालतू में दे रहा है, जो कि कोई काम नहीं है, सिर्फ दाम बढ़ा दिया बाईस सौ बाईस रुपया। ठीक है, तो अब नए यूजर्स के बारे में बात कर लेते हैं जो jio Airfiber लगवाना चाहते हैं उसके बारे में बात करते हैं। तो अगर आप jio Airfiber लगवाना चाहते हैं, आपके लिए एक न्यू ऑफर है। न्यू ऑफर, आप jio मार्ट से या jio स्टोर से बीस हज़ार से ज़्यादा का शॉपिंग करते हैं तो आपको jio Airfiber free में मिल सकता है, एक साल का रिचार्ज मिल सकता है, मिल सकता है, मिलेगा नहीं। ठीक है, यहाँ पर एक टर्म एंड कंडीशन है कि चांस है जीतने का। अगर आप बीस हज़ार से ज़्यादा शॉपिंग करते हैं jio स्टोर या फिर jio किसी भी शॉप में, तो आपको जो चांस रहेगा कि आप jio Airfiber free में लगवा सकते हैं। यहाँ पर चांस का बात किया जा रहा है, यहाँ पर कंफर्म नहीं है, आप जीत ही सकते हैं, आपको मिल ही सकता है। तो ये है न्यू यूजर्स के लिए। ठीक है, तो ये कोई ऑफर नहीं है, क्या है मुझे आप ही बता सकते हैं। तो ये है। अब दूसरा, अगर आप पहले से ही jio Airfiber लगवा चुके हैं तो अगर आप रिचार्ज कराते हैं बाईस सौ बाईस का अलग से, ठीक है, आप मैं दिखा देता हूँ, आप अलग से बाईस सौ बाईस का रिचार्ज करवाते हैं, आपके पास भले रिचार्ज होगा, बाईस सौ बाईस का रिचार्ज कराते हैं तो आप भी एक साल का एक्स्ट्रा रिचार्ज जीत सकते हैं।
जी हाँ, आप रिचार्ज जीतने के लिए फिर से रिचार्ज कराना पड़ेगा, ये अलग कुछ घुमा रहा है jio, ठीक है। अगर आप एक साल का रिचार्ज जीतना चाहते हैं तो आपको रिचार्ज करवाना पड़ेगा, वो भी बाईस सौ बाईस का, जिसमें आप पंद्रह कूपन जीत सकते हैं। पंद्रह कूपन बोला जा रहा है कि आप जीत सकते हैं। आप कौन सा कूपन है मुझे पता नहीं, क्योंकि फाइनली जो लेगा उसी को पता चलेगा कौन सा कूपन है। तो ये कुछ ऑफ़र था। अब मैं इस ऑफ़र के बारे में बात करना चाहता हूँ, ये नॉर्मल लोग को क्या फ़ायदा करेगा? कोई फ़ायदा का ऑफ़र नहीं है। यहाँ पर आप अच्छा से अच्छा ऑफ़र ला सकते थे, बट ये फालतू ऑफ़र ला के मज़ा नहीं है। आपका जितना भी यूज़र है सब नाराज़ ही होगा, क्योंकि जहाँ पर आप कंफर्म नहीं दे रहे हैं कि आपको मिलेगा ही jio Airfiber free, एक साल रिचार्ज मिलेगा फ्री, यहाँ पर चांस बता रहे हैं। जैसा कि एक समय आया था पहले, जैसा कि आप फ्रीडम ऑफर चल रहा था, तो उस समय ये प्रमोट कर रहा है कि था कि आप जो है एक साल का मोबाइल रिचार्ज फ्री में जीत सकते हैं अगर आप jio Airfiber पचास रुपया में बुक करते हैं तो। मैंने भी बुक किया, काफ़ी लोग भी बुक किया, किसी को भी एक साल का रिचार्ज फ्री नहीं मिला। ये सिर्फ फंसाने के लिए होता है, लिख देता है कि आप रिचार्ज कराएंगे तो एक साल का रिचार्ज फ्री में मिल जाएगा, बट ऐसा कुछ नहीं होता है। काफ़ी लोग का कमेंट भी मुझे आया कि ऐसा कुछ नहीं होता, ये सब स्कैम होता है, फंसाने का तरीका होता है। आपको सेम वही प्लान सात सौ छः रुपया देना पड़ेगा, चाहे आप आठ हज़ार चार सौ रुपया का रिचार्ज कराएं या आप इक्कीस सौ इक्कीस का कराएं, तो आपको सिर्फ उतना ही पैसा देना है। आपको कोई भी ऑफ़र वगैरह देखने को नहीं मिलता है, सिर्फ फंसाने का तरीका है। तो यही कुछ नया ऑफ़र था। आपको कैसा लगा? हमें तो काफ़ी ख़राब लगा। आप हमें कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं।